दोस्तों, आज पाकिस्तान इतना ज़्यादा पागल हो गया है कि पाकिस्तान की तरफ़ से भारत को धमकी दी गई है और पाकिस्तान ने अपनी उन चीज़ों को भारत से वापस मांगा है जिसकी मदद से पाकिस्तान परमाणु बमों को बनाने वाला था। अब तक आप समझ ही गए होंगे कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूं। जो लोग कुछ भी नहीं जानते हैं वो केवल इतना समझ लीजिए कि अब से दो से तीन दिन पहले ही भारत ने एक पाकिस्तानी जहाज़ को पकड़ा था, क्योंकि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी ने हमारी नौसेना को ये इनपुट दिया था कि चाइना से एक जहाज़ पाकिस्तान के कराची बंदरगाह पर जाने वाला है और इस जहाज़ के अंदर कई ऐसे कंपोनेंट है जिसको किसी भी देश को देने पर प्रतिबंध लगा हुआ है। इन कंपोनेंट को न्यूक्लियर ट्रीटी के अकॉर्डिंग बैन किया गया है। न्यूक्लियर ट्रीटी एक ऐसी संधि है जिसमें न्यूक्लियर वेपन के विस्तार पर रोक लगाई जाती है। जो देश परमाणु बम बनाने की कोशिश करता है, उस देश को परमाणु बम बनाने से रोका जाता है और इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग किसी नए देश को परमाणु हथियारों के परीक्षण करने से भी रोका जाता है। और हमारी नौसेना ने जिस पाकिस्तानी जहाज़ को पकड़ा था, उस पाकिस्तानी जहाज़ में कई परमाणु और बैलिस्टिक मिसाइल से रिलेटेड कंपोनेंट छिपे हुए थे और इस तरीके के कंपोनेंट को ना तो कोई देश खरीद सकता है और ना ही कोई देश दूसरे देश को बेच सकता है। इस जहाज़ में एक सीएनसी मशीन भी मिली है। सीएनसी मशीन का इस्तेमाल बेसिकली स्टील को काटने के लिए भी किया जाता है और ये सीएनसी मशीन इतनी ज़्यादा सटीक होती है कि ये 100% एक्यूरेसी के साथ स्टील को काटती है। इस मशीन की मदद से यदि किसी चीज़ को काटा जाता है तो उसमें गलती की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं होती है। इस मशीन की मदद से बैलिस्टिक मिसाइल के कई अलग-अलग कंपोनेंट को भी काटा जाता है। इसके अलावा भी कई न्यूक्लियर हथियार बनाने के कंपोनेंट इस जहाज़ में मिले हैं। इसीलिए ही भारत की तरफ़ से इस पाकिस्तानी जहाज़ को बैन कर दिया गया है। और अब इस जहाज़ को लेकर पाकिस्तान की तरफ़ से भारत को धमकी देते हुए बोला गया है कि हमारे इस जहाज़ में ऐसा कुछ भी नहीं था, भारत की तरफ़ से जानबूझकर हमारे जहाज़ को पकड़ा गया है। भारत बेफालतू में ही ये बातें फैला रहा है कि हमारे इस जहाज़ के अंदर परमाणु कंपोनेंट रखे हुए थे। ये चीज़ भारत को बिल्कुल भी शोभा नहीं देती है। इवन पाकिस्तान के कई जिहादियों ग्रुप की तरफ़ से भी भारत को धमकी देते हुए बोला गया है कि तुरंत ही हमारे इस जहाज़ को छोड़ दिया जाए। अगर भारत ऐसा नहीं करता है तो हम भारत के ऊपर हमला कर देंगे और इसका जिम्मेदार भारत खुद ही होगा। और अब आप खुद ही सोचकर देखिए कि अगर इस जहाज़ में ऐसा कोई भी कंपोनेंट नहीं होता जिसकी मदद से परमाणु हथियारों को बनाया जा सकता है तो पाकिस्तान और पाकिस्तान के जिहादियों की तरफ़ से भारत को धमकी नहीं दी जाती। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको पाकिस्तान के इस जहाज़ को वापस करना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.